चलिंगे कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी एक जन सभा को जंग पूरा में संबोधित कर रहे हैं उन्हें सुनते हैं जाकर हिंदुस्तान जिंदाबाद करता है और फिर जेल में गया तो यह हैं आपके लोकल नेता यह कहाँ पढ़े थे यहाँ इस्कूल में पढ़े थे और इनके दर्वाजे 24 घंटे आपके लिए खुले मिलेंगे अच्छा अच्छा चुनाओ हारे मुझे एक बात बताओ चुनाओ हारने के बाद यह आपके बीच में थे हाँ या ना इनके दर्वाजे आपके लिए खुले थे हाँ या ना आपके जो मले हैं आम आदमी पार्टी वाले उनके दर्वाजे आपके लिए खुले हैं क्या तो चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो आम आदमी हो काम नहीं होता, मार्केटिंग होती है 24 घंटे आपी का पैसा लेकर अपनी मार्केटिंग आपके सामने करते हैं ये मार्केटिंग वाले आदमी नहीं है ये सचाई वाले आदमी है इन्होंने एक बार जो कहे दिया वो ये करके दिखा देंगे तो इनका पूरा समर्थन कीजिए अब थोड़ा समय आपको दिल्ली और देश के बारे में कहना चाहता हूँ मोदी जी आए, पांच साल हो गए आपको याद है नरेंद्र मोदी ने कहा था दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा याद है याद है मिल गए मिल गए दो करोड युवाओं को रोजगार हर साल ना दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने रोजगार के लिए क्या किया मुझे बता दो मुझे बता दो यहाँ पे बेरोजगारी के लिए अर्विंद केजरिवाल ने क्या किया बेरोजगारी बड़ी बड़ी नोट बंदी कॉंग्रेस पार्टी ने की, नरेंद्र मोधी ने की गबपर सिंग टैक्स कौन लाया, नरेंद्र मोधी लाया, गॉंग्रेस पार्टी लाया नोट बंदी से गबपर सिंग टैक्स आपको फाइदा हुआ नुकसान कुछी दिन पहले Finance Minister कहती है interview में उससे पूछा आप बताईए कितने रोजगार पैदा किये वो कहती है मैं नहीं बताऊगी मैं नहीं बताऊगी कितने पैदा किये interviewer नहीं पूछा क्यों नहीं बताऊगी कहते है अगर मैंने कह दिया तो पिर राहूल गांदी सवाल उठाएगा मेरे पीछे पढ़ जाएगा राहूल गांदी कहेगा कि जूट बोल रहे हो मतलब फाइनांस मिनिस्टर कह रही है कि मैं कहने को त्यार नहीं हूँ मैंने कितने युवाँओं को रोजगार दिलवाया आपने बजट देखा तीन घंटे तीन घंटे ना बेरोजगारी के बारे में कुछ ना किसानों के लिए कुछ खोकला भाशन क्या? खोकला खोकला भाशन और डेड़ 30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 बेरोजगार युवाओं का पैसा, आपके जेब में से निकाल कर, नोट बंदी करके, गबबर सिंग टैक्स लागो करके, आपके जेब में से निकाल कर, पंद्रह लोगों को दे दिया, नाम जानते हो, यह देखो, मैं अगले भाशन में मैं सोच रहा हूँ, मैं लिस्ट निकालूंगा, नरेंद्र मोधी ने अधानी जी को कितने प्रोजेक्ट्स दिये हैं, पिछले पाँच साल में, मुझे लगता है, पेंटालिस मिनट तो उसी में लग जाएगी कि कितने प्रोजेक्ट्स दिय हिंदुस्तान के सारे पॉट्स पकड़ा दिये, जहां भी देखो, आपको यह अधानी का नाम दिखाई देगा या पिर अम्बानी का नाम, आप यह दो नाम याद रख लो, अधानी और अम्बानी, यह नाम आप याद रख लो, यह नरेंद्र मोधी की सरकार नहीं है, यह अधानी, अम्बानी की सरकार है, और पूरा का पूरा फाइदा इनी 15 लोगों को मिलता है, पूरी दुनिया देख रही हिंदुस्तान के और दिल्ली के और, आपने देखा, चाइना में अभी वाइरस हुआ, पूरी दुनिया की कंपनीज चाइना में, जहां भी आप देखो मेड आद, जो भी खरीदते हो, टी-शher खरीद आप पीछे मेड इन चाइन, जूता मेड इन चाइन, मोबाइल फोन मेड इन चाइन, अमरिका, जापान, उस्ट्रेलिया, इंगलेंड, जर्मनी, फ्रांस, इटली, सब के सबने अपनी कंपनेों को चाइना भीजा, झाल झाल